बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। asslam o alaikum dosto, कैसे हैं आप सब? मैं हूं ijaz Ansari और आप देख रहे हैं ijaz Ansari food secrets. अल्लाह बरकत दे आपके खानों में, आपके रिज़्क में, आपके जायकों में। तो मेरे प्यारे दोस्तों, आपने आज तक बहुत तरह की चटनियाँ बनाई होंगी, लेकिन जो Recipe आज आपके लिए मैं लेके आया हूँ, जिस तरह से खुशबू, टेस्ट और क्रंच को आज हम मैनेज करेंगे, आपको Recipe देख के मज़ा आ जाएगा और आप मजबूर हो जाएंगे ये Recipe बनाने के लिए। एक एक चीज़ को ध्यान से देखिएगा। चलें जी, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले हम एक जाली रखेंगे फ्लेम पे और यहाँ पे हमारे पास बहुत ही खूबसूरत रेड कलर के टमाटर हैं जिनको हमने अच्छे से धो लिया था। याद रखिएगा इस Recipe के लिए आपको रेड टमाटर ही चाहिए पके हुए। अब आपने लो से फ्लेम के ऊपर इनको दम पे रखना है, समझ ले, ठीक है। आपने इनको जलाना नहीं है, लो से फ्लेम के ऊपर आपने इनको पकाना है। इससे क्या होगा, इसके अंदर जो जूस होगा ना टमाटर का, उसमें ऐसी खुशबू, ऐसा फ्लेवर आएगा कि जब आप इनको भून लेंगे ना तब आपको समझ आएगी मैं आपसे कहना क्या चाह रहा हूँ। तो चारों साइड से अच्छी तरह से हम इसको इस तरह से दम लगा लेंगे, फ्राई कर लेंगे, भून लेंगे और देखिए माशाल्लाह से ये कितना अच्छा हो गया, खुशबू यहीं से आना शुरू हो गई। अब हम इनको निकाल लेंगे, ठीक है। छिलका ब्लैक होता है, होने दे, कोई प्रॉब्लम नहीं है। लो फ्लेम पे बहरहाल आपने करना। अगली चीज़, मोटी हरी मिर्ची आपने लेनी है, जिनको कट लगा के आपने ये चेक कर लेना है कहीं अंदर से ख़राब तो नहीं है, ठीक है। इस बात का आपने ख़ास ख्याल रखना है। उसके बाद इनको भी हम यहाँ पे वैसे ही बारबेक्यू करेंगे हल्का सा, इनका बहुत ही स्पेशल फ्लेवर डिवेल्प करने के लिए, इसका अरोमा निकालने के लिए। तो जैसे ही ये देखें ब्लैकिश होना शुरू हो जाएंगी तब हम इसे निकालेंगे। याद रखिएगा इन दोनों चीज़ों को आपने लो फ्लेम के ऊपर पकाना है, ठीक है। हमारा मकसद इनको जलाना नहीं है, इनके अंदर जो खुशबू है, जो इसके अंदर अरोमा है, उसको एक्टिवेट करना है। चलें जी, अब मैं आपको एक चीज़ दिखाता हूँ, आपको बड़ा मज़ा आएगा। तो ये लें जी टमाटर, जिनको थोड़ा सा ऑफकोर्स हमने ठंडा कर लिया था, इसको हम ऊपर से इसका छिलका उतार देंगे। अब जब हम इसका छिलका उतारेंगे ना, इतनी शानदार आपको खुशबू आएगी कि यहीं पे आपका दिल खुश हो जाएगा और आप ये मतलब आपको मज़ा आ जाएगा कि आपने ये पहले क्यों नहीं बनाया। बहुत ही जूसी और सॉफ्ट टमाटर हो चुका है। हरी मिर्चों के ये जो हेड हैं इनको हम रिमूव कर लेंगे और मैं आपको ये खोल के दिखाता हूँ। अब इनके अंदर ये जो बीज है, अंदर का मटेरियल है, ये इसकी स्टीम के साथ ही पका हुआ है, जिस वजह से पूरे किचन में इसकी खुशबू ऐसी फैली हुई है मैं आपको बता नहीं सकता। अच्छा, यहाँ तक तो बात हो गई अरोमे की, टेस्ट की, फ्लेवर की और उनकी खुशबुओं की। अब आगे जाके बात आ जाएगी क्रंच की, ठीक है। ये चीज़ आपको एक बतानी बहुत ज़रूरी थी। देखिए चटनियों के लिए जो दौड़ी होती है ना, वो ये वाली होती है। एक ठंडाई सरदाई के लिए दौड़ी होती है वो और होती है। तो ये दौड़ी या डंडी कुंडी जो होती है ये दानेदार होती है। ये ध्यान से देखिएगा, इसको आप उंगली से टच करेंगे कि ऊपर नीचे ऊपर नीचे, ठीक है। ये दरदरी सी chutney बनाने के लिए होती है और ये आपने लेनी भी बड़े वाली और वज़नी होती है। क्यों? ताकि जब आप रगड़ा लगाएं तो ये हिले ना, ठीक है। तो यहाँ पे हमारे पास टमाटर हैं, प्याज हैं जिनको हमने काट लिया था। ये चार प्याज हैं मीडियम साइज़ के और इनको आपने पकाना नहीं है। यहाँ पे हमें टमाटर प्याज का सॉरी क्रंच चाहिए, ठीक है। और प्याज की जो फ्रेश खुशबू है वही अच्छी लगती है। जैसा कि जो टमाटर था और हरी मिर्च थी वो जब हम थोड़ा सा पका लेते हैं तो उसकी बहुत ही स्पेशल खुशबू आती है। तो प्याज की हमें वो वाली नहीं, प्याज की हमें फ्रेश ही खुशबू चाहिए, ठीक है। पहले हरी मिर्ची ऐड कर देते हैं क्योंकि इनको थोड़ा कूटना मुश्किल होता है। अच्छा, ये जो कुंडी मैं आपको कह रहा था ना भारी आप लें, ये मैं इसलिए कह रहा था कि जब हम रगड़ा लगाते हैं ना तो जो हल्की कुंडी होती है वो हिल जाती है अपनी जगह से, तो या तो वो पाँव से पकड़नी पड़ती है या किसी को पकड़ानी पड़ती, ये फिर हिलती नहीं। पुदीना हमारे पास, ये देखिए पुदीने के पत्ते, हमेशा इन चीज़ों को अच्छे से धोकर फिर यूज़ किया करें। तो ये तकरीबन कह लें कि दो से तीन टहनियों के थे और हरा धनिया ऐड कर देंगे इसमें, एक से दो टेबल स्पून काफ़ी होगा, बहुत ज़्यादा ऐड नहीं करना क्योंकि हमारा जो फोकस है वो है टमाटर और अनियन के ऊपर, ठीक है। टमाटर और हरी मिर्चों की खुशबू हमें चाहिए और ये जो प्याज है इसका हमें करंट चाहिए। अब यहीं पे इसमें थोड़े से हम मसाले भी ऐड कर देते हैं, बहुत कम इसमें नमक जाएगा, हाफ टी स्पून नमक ज़्यादा ऐड नहीं करेंगे क्योंकि हरी मिर्चों को हमने पका लिया था इसलिए लाल मिर्च थोड़ी सी ऐड करेंगे हाफ टी स्पून, अदरवाइज़ इसमें मिर्च के बगैर भी काम चल जाता है। ये मैंने ज़ीरा थोड़ा सा इसमें ऐड किया, ऑप्शनल है, आप चाहे तो स्किप कर सकते हैं। अब हम इसको रगड़ेंगे और ये देखिएगा कितनी जल्दी ये बन जाती है क्योंकि हमारे पास जो कुंडी है वो इस काम के लिए परफेक्ट है। एक और यहाँ पे अहम बात मैं आपको बता दूँ, कभी भी कुंडी के अंदर कोई मेटल का चम्मच इस्तेमाल नहीं किया जाता क्योंकि ये अंदर से ना भूर जाती है, किड़क आ जाती है, रेत आ जाती है। तो हमेशा प्लास्टिक जो सिलिकॉन के स्पैचुलास होते हैं वो या लकड़ी के आप इस्तेमाल करें, ठीक है। चलें जी, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तो माशाअल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह, देखें जी मेरे अल्लाह की शान, उसकी रहमतें नेमतें और बरकतें जो दी उसने हमारे हाथों में हमारे खानों में प्यार दोस्तों। इसी तरह Easy chutney Recipe के लिए, onion chutney Recipe के लिए, green chutney Recipe के लिए, पुदीना chutney Recipes के लिए, हर तरह की chutney और सॉस की रेसिपीज़ के लिए ijaz Ansari food secrets पे जाइए। इसके अलावा चिकन रेसिपीज़ के लिए, चिकन कढ़ाई Recipe के लिए, चिकन बिरयानी Recipe के लिए, केक विदाउट ओवन Recipe के लिए हमारे चैनल के सेक्शन में जाइए। अगली वीडियो तक के लिए इजाज़त, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।